दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SAURABH ACADEMY पर। दोस्तों एनटीए UGC NET की तरफ से जो है एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, पब्लिक नोटिस आप देख सकते हैं दोस्तों। आज की डेट यानी 21 फरवरी 2023 को ये जारी किया गया है, जिसमें आपका फेज़ टू का जो एग्जाम शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है, जिसमें आपके पाँच सब्जेक्ट्स के जो एग्जाम हैं वो कंडक्ट होने वाले हैं। तो आपके जो पाँच सब्जेक्ट्स हैं वो उनका जो एग्ज़ाम है आपका अट्ठाईस फरवरी से लेकर के दो मार्च के बीच में कंडक्ट होने वाला है। तो आइए जान दोस्तों जान लेते हैं वो कौन से पांच सब्जेक्ट्स हैं जिनका जो एग्ज़ाम है अट्ठाईस फरवरी से कंडक्ट होने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपका जो हिस्ट्री का एग्ज़ाम है दोस्तों वो 28 फरवरी 2023 को शिफ्ट वन और शिफ्ट टू में आपका जो है कंडक्ट होने वाला है। उसके बाद इंग्लिश का आपका दोस्तों एक मार्च को आपका कंडक्ट होगा एग्ज़ाम, जो आपका शिफ्ट वन और शिफ्ट टू में होगा। और इसी प्रकार से इकोनॉमिक्स का आप देख लीजिए, यहाँ पे शेड्यूल देख सकते हैं, शिफ्ट वन और शिफ्ट टू में होगा। और अगर बात करें फिजिकल एजुकेशन की तो आपका एग्ज़ाम जो है दो मार्च 2023 को शिफ्ट वन में होगा। ये शिफ्ट जो है केवल शिफ्ट वन में है फिजिकल एजुकेशन का। और अगर बात करें पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की तो वो आपका एग्ज़ाम होगा दोस्तों दो मार्च 2023 को शिफ्ट टू के अंदर। तो यूजुअली होता क्या था दोस्तों, जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का जो एग्ज़ाम है वो पॉलिटिकल साइंस के साथ अरेंज होता था शिफ्ट वन या शिफ्ट टू के साथ में। लेकिन इस बार जो है दोस्तों एग्ज़ाम में थोड़ा फेर फेरबदल किया गया गया है, शिफ्ट में फेरबदल किया गया गया है। तो आपका जो एग्ज़ाम है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का वो पहले अरेंज किया गया है शिफ्ट टू फेज़ टू के अंदर, जो आपका शिफ्ट टू में होने वाला है। और आपका जो पॉलिटिकल साइंस का जो एग्जामिनेशन है दोस्तों, UGC NET का पॉलिटिकल साइंस का एग्जाम है वो आपका शिफ्ट टू में ना होकर के वो शिफ्ट थ्री में शिफ्ट कर दिया गया है। तो पहले जो आपका जो पॉलिटिकल साइंस का एग्जाम था वो शिफ्ट टू में होने वाला था, लेकिन व्यवस्था के चलते इसको जो है पोस्टपोन करके उसको शिफ्ट थ्री में ट्रांसफ़र कर दिया गया है, क्योंकि जो पॉलिटिकल साइंस के जो स्टूडेंट्स हैं दोस्तों वो काफ़ी भारी संख्या में होते हैं, तो उनके लिए सिस्टम्स की व्यवस्था करनी होती है, सिस्टम और बाकी सारी जो भी कार्रवाई है वो सारी देखनी होती है। तो इसके लिए आपका जो थोड़ी राहत की बात यह है कि जो पॉलिटिकल साइंस के जो स्टूडेंट है दोस्तों उनका जो एग्ज़ाम जो होने वाला है अब आपका थर्ड फेस में होने वाला है, यानी तीन मार्च से लेकर के दस मार्च के बीच में आपका जो एग्ज़ाम है पॉलिटिकल साइंस का वो कंडक्ट होगा। तो आप दोस्तों बात करते हैं अगर हिस्ट्री सब्जेक्ट की, तो हिस्ट्री सब्जेक्ट के अंदर अगर आपका फॉल होता है, अगर आपका सब्जेक्ट हिस्ट्री है तो अब आपको क्या करना है, आपकी डेट तो यहाँ पर क्लियर हो गई है, अट्ठाईस मार्च को आपका पेपर है। तो अब आप अब आपको जानना है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो किस सिटी में होने वाला है, आपको एग्ज़ाम जो है किस सिटी में जा कर के देना है। तो इसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको जाना है UGC NET की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। वेबसाइट के ऊपर जब आप जाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर तो इस प्रकार से वो खुल के आ जाएगी और उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन कर लेना है नीचे की तरफ। तो नीचे की तरफ आप देखेंगे कैंडिडेट एक्टिविटी एरिया के अंदर, तो यहाँ पर जिस प्रकार से फेज़ वन का जो एग्जाम शेड्यूल जो है यहाँ पे दिया गया है, इंटीमेशन स्लिप दिया गया है, इसी प्रकार से जो आपका इंटीमेशन स्लिप है दोस्तों फेज़ टू के लिए भी जारी कर दिया जाएगा दो से तीन वर्किंग डेज़ के अंदर। और संभावना है कि जो आपका जो एडमिट कार्ड है दोस्तों, एडमिट कार्ड भी जो आपका जो है आने वाले सैटरडे तक, सैटरडे से पहले पहले जो है आपका एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा। तो आप यहाँ पे आकर के आप अपना city advance city intimation slip आप देख सकते हैं किस शहर में आपका एग्जाम है। और यदि आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको इसी पेज पर आना है दोस्तों, कैंडिडेट एक्टिविटी एरिया के अंदर आना है और यहाँ पर जिस प्रकार से release of admit card for UGC NET December 2022 phase one है, तो फेज़ थ्री के लिए आपको या फेज़ टू के लिए आपको यहाँ से एडमिट कार्ड जो है अपना डाउनलोड कर सकते हैं। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको इस प्रकार से यहाँ पे इस लिंक पे क्लिक कर देना है और इस लिंक पे क्लिक करने के बाद आपका जो है आपका एप्लीकेशन नंबर और आपकी डेट ऑफ बर्थ और जो नीचे सिक्योरिटी पिन दिया गया है उसको ऊपर टाइप करके उसको सबमिट कर देना है और आपका जो एडमिट कार्ड है दोस्तों यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.